तो प्रमुख सामाजिक सुधार में आप यहाँ पर देख पा रहे हैं बाल विवाह, सती प्रथा, दास प्रथा, विधवा पुनर्विवाह, स्त्री शिक्षा और बाल हत्या की प्रथा का उन्मूलन। ये सुधार किए गए हैं। अब इनसे संबंधित प्रश्न आपकी परीक्षाओं में पूछे जाते हैं, बताने की आवश्यकता तो है नहीं। ये बाल विवाह के संबंध में हम पहले चर्चा कर लेते हैं। तो बाल विवाह के विरुद्ध सर्वप्रथम राजा राममोहन रॉय ने एक अपना विचार रखा और एक आंदोलन सा बनाया उसको, क्योंकि राजा राममोहन रॉय भारत के एक जाने माने समाज सुधारक हैं जिन्होंने सती प्रथा जैसे जो कुरीति थी उसको दूर कर डाला था। हालाँकि सती प्रथा को दूर करने का प्रयास इससे पहले भी किया गया था और कई बार वो सफल भी हुआ, किंतु राजा राममोहन रॉय की के अनुरोध के बाद जो लॉर्ड विलियम बेंटिक थे उन्होंने पूरा कानून ही बना डाला कि अब कोई अगर सती होती है स्त्री तो उसके परिवार को सजा होगी। ठीक है, तो कानून बनने के बाद से फिर ये सदैव के लिए बंद हो गया, ऐसा माना जाता है। बट कुछ कट्टरपंथी जो थे, जो अपने समाज को इसका मतलब सती प्रथा को अपने समाज का एक अभिन्न अंग मानते थे, उन्होंने इस बात को नहीं माना। चलिए, बाल विवाह की हम चर्चा कर रहे थे तो आप जानते हैं कि आज भी बाल विवाह होता है ना। जब हिंदू मैरिज एक्ट बना था, जब एक एज निर्धारित की गई थी कि लड़की की एज विवाह के लिए 18 वर्ष होनी चाहिए, उससे पहले तक बाल विवाह होता रहा, क्योंकि अंग्रेजों द्वारा बनाए गए कानूनों को तो भारतीयों ने वैसे भी नहीं माना, क्योंकि ये बाहरी विदेशी लोग हैं, ये कैसे हमारे लिए कानून बना सकते हैं। तो बाल विवाह के विरोध में राजा राममोहन रॉय ने आवाज उठाई। केशव चंद्र सेन और बहरामजी मालाबारी के प्रयासों से 1872 ईस्वी में देसी बाल विवाह अधिनियम भी पारित हुआ। केशव चंद्र सेन का नाम मैंने कल आपको बताया था, आपको याद होगा कि केशव चंद्र सेन ने कौन से संस्था की स्थापना की थी, किस संस्था के स्थापक है बताओ। अब रिकॉल करना है आप लोगों को ये सब कुछ। Very good. अब देखो यहाँ से आप लोग लिंक करेंगे ना इसको, राजा राममोहन रॉय ने इस आंदोलन को शुरुआत की इसकी, और राजा राममोहन रॉय ने ब्रह्म समाज की स्थापना की थी। केशव चंद्र सेन ने राजा राममोहन रॉय के ब्रह्म समाज को ही पालन करते हुए एक नए ब्रह्म समाज की स्थापना की, जिसको भारतीय ब्रह्म समाज कहा गया। तो राजा राममोहन रॉय और केशव चंद्र सेन ये दोनों ही बाल विवाह उन्मूलन के एक महत्वपूर्ण समाज सुधारक के रूप में जाने जाते हैं। तो 1872 में जो देसी बाल विवाह अधिनियम बना, ये भी आप लोगों के लिए महत्वपूर्ण हो जाता है परीक्षा के दृष्टिकोण से कि इस अधिनियम में 14 वर्ष से कम आयु की बालिकाओं तथा 18 वर्ष से कम आयु के बालकों के विवाह को प्रतिबंधित कर दिया गया। तो सबसे पहले जो विवाह अनुबंध बना, जिसको हम देसी बाल विवाह अधिनियम कहते हैं, उसके अंतर्गत लड़की की आयु क्या थी और लड़के की आयु क्या थी। तो चौदह और अठारह वर्ष थी, ये याद रखना है आप लोगों को, ठीक है। तो केशव चंद्र सेन जो हैं, ये इस अधिनियम को बनाने वाले प्रमुख नेता के रूप में जाने जाते हैं। साथ में इनके बहराम जी मालाबारी भी हैं। इसके बाद नेक्स्ट है आपका सती प्रथा। तो सती प्रथा तो आप लोग जानते ही हैं, आपने पढ़ा ही होता है, कुछ नई बात इसमें है नहीं। तो भारत में सती प्रथा का आरंभ कहाँ से हुआ, ये जान लेते हैं पहले। तो सती प्रथा का सर्वप्रथम उल्लेख ऐरण अभिलेख में मिलता है, जो कि पंद्रह सौ, सॉरी, पाँच सौ दस ईस्वी का बताया गया है। सर्वप्रथम पंद्रहवीं शताब्दी में कश्मीर के शासक सिकंदर ने सती प्रथा को बंद करवाया था और पुर्तगाली वायसराय अल्बुकर्क, आप लोगों को पढ़ाया है मैंने विदेशी कंपनियों का भारत में आगमन, तो उसमें ये बताया भी था कि जो अल्बुकर्क था उसको भारत में पुर्तगालियों का वास्तविक संस्थापक माना जाता है। याद है ना? सबसे पहले आने वाले, सबसे पहले जो आए थे पुर्तगाली वायसराय या गवर्नर कौन थे बताओ? फ्रांसिस्को द अल्मीडा थे। और जो दूसरे आए थे वो अल्बुकर्क थे। तो अल्बुकर्क को भारत में फ्रांसिस, सॉरी, पुर्तगालियों का वास्तविक संस्थापक कहा गया है। तो 1510 ईस्वी में गोवा में इस प्रथा को बंद करवा दिया था अल्बुकर्क ने। ठीक है, तो मैंने बताया था आपको इससे पहले भी सती प्रथा को बंद कराने का प्रयास किया गया था, लेकिन राजा राममोहन रॉय के संघर्षों के द्वारा एक कानून बना दिया गया जो कि संपूर्ण भारत में लागू हो गया। तो राजा राममोहन रॉय ने सती प्रथा के विरोध में ब्रिटिश सरकार से पुनः इसे बंद कराने का अनुरोध किया। और आप जानते ही कि राजा राममोहन रॉय के अनुरोध पर लॉर्ड विलियम बेंटिक ने 4 दिसंबर अठारह सौ उनतीस, 4 दिसंबर याद नहीं रखोगे तो कोई बात नहीं, अठारह सौ उनतीस याद रखिएगा आप लोग। तो अठारह सौ उनतीस में एक अधिनियम बनाया जिसके तहत बंगाल में सती प्रथा पर रोक लगा दी गई। ठीक है, तो इस प्रकार सती प्रथा उन्मूलन हो गया भारत से। इसके बाद जो नेक्स्ट पॉइंट है आपका, या नेक्स्ट जो दास प्रथा है, तो दास प्रथा क्या थी आप लोगों को जानकारी होगी कि पहले से राजा महाराजा या उसके बाद जब मुस्लिम आए भारत में तो उनके वहां भी दासों को रखने की प्रथा थी। और दास प्रजाति जो थी वो क्या होती थी कि किसी भी राजा महाराजा या फिर नवाब के आजीवन दास के रूप में कार्य करते थे और उनके बच्चे भी उनके आने वाले जो राजा होंगे उनके लिए दास के रूप में कार्य किया करते थे। एक मूवी देखी होगी आपने बाहुबली, जिसमें कटप्पा नामक एक कैरेक्टर है, तो उसमें उसने बताया भी है कि हमारे दादा ने ये वचन दिया था तो इसलिए हम इनके दास बन के रहेंगे आजीवन। समझ रहे हैं आप? तो ये थी दास प्रथा, जो कि एक बहुत बुरी प्रथा थी, क्योंकि चलो ठीक है, अगर किसी व्यक्ति ने अपने को गुलाम स्वीकार किया है किसी राजा का, तो ज़रूरी थोड़ी उसका पुत्र भी गुलाम बनेगा, ठीक है। तो ये एक बहुत बुरी प्रथा थी, इसको दूर करने का भी प्रयास अंग्रेज़ों के इस काल में किया गया। भारतीय समाज में प्रचलित दास प्रथा को बंद करने के लिए 1823 ईस्वी में लिस्टर स्टैनहोप ने इंग्लैंड के ड्यूक ऑफ़ ग्लास्टर के अनुरोध किया, ठीक है, क्योंकि मेन बात क्या थी, इससे पहले अमेरिका में एक बहुत बड़ा रिवॉल्ट हो चुका था और उस रिवॉल्ट का भी बेसिक जो रीजन था वो यही था, दास प्रथा, ठीक है। तो यहाँ पर ये दूरगामी परिणामों को देखते हुए इन्होंने क्या किया कि बाद में किसी तरह का कोई विद्रोह ना हो, तो इसलिए हम कुछ ऐसे कार्य करते हैं जिससे कि हमारी छवि भारतीयों के क्या बोलते हैं, नज़रों में अच्छी बने, ठीक है। तो दास प्रथा को इन्होंने दूर किया। देखो होता भी है, आज अगर कोई आपको लगता है कि कोई मतलब बहुत प्रताड़ित व्यक्ति है, आप उसकी सहायता कर देते हो, तो वो आपको चाहे नहीं जानता होगा पहले से, बट वो आपको बहुत ज्यादा पसंद करना शुरू कर देगा। ऐसा होता है या नहीं होता है? आप लोगों ने ये अनुभव किया भी होगा। कभी किसी बच्चे को उसके स्कूल में खूब डांट पड़ती है टीचर से, लेकिन एक टीचर ऐसा होता है जो उस बच्चे को हमेशा अप्रिशिएट करता रहता है। उस टीचर से बच्चे का कोई संबंध नहीं है पहले से, लेकिन बच्चा उस टीचर को अच्छा मानने लगता है क्योंकि वो टीचर उसको, बच्चे को मोटिवेट कर रहा है, उसके दुखों को समझ रहा है। तो ऐसे ही दास प्रथा में जितने भी दास लोग थे, और दासों की संख्या बहुत ज्यादा थी, कम नहीं थी, तो उनके दुखों को समझते हुए जो इन्होंने कदम उठाया अंग्रेजों ने, उसके माध्यम से इनका एक प्रयास था कि जितने भी ये दास वर्ग हैं ये हमारी ओर आ जाए, जिसके फलस्वरूप दासों के निर्यातों को बंद कर दिया गया। और 1833 ईस्वी में, 1833 में एक चार्टर आया था, आपको बताया था ना मैंने ना, और उसी चार्टर के माध्यम से जो कंपनी थी इंग्लैंड की, उसका नाम ईस्ट इंडिया कंपनी पड़ा था। चार्टर एक्ट द्वारा ब्रिटिश सरकार ने दासता पर पूर्ण प्रतिबंध लगाया तथा इस प्रतिबंध को 1843 ईस्वी में संपूर्ण भारत में लागू कर दिया, ठीक है। तो 1833 में सबसे पहले प्रतिबंध लगा चार्टर के माध्यम से, और 1833-43 में संपूर्ण भारत में इसको बंद किया गया 10 साल बाद। और उसके बाद 1860 ईस्वी में एक कानून बना दिया गया भारतीय दंड संहिता का, जिसके माध्यम से दास प्रथा को पूरी तरह से अपराध घोषित कर दिया गया। यदि कोई व्यक्ति दास रखता है या दासों का व्यापार करता है तो दोनों ही दंड माने जाएँगे और उनके खिलाफ फिर कार्रवाई की जाएगी, जो भी उचित कार्रवाई लगेगी। फिर आता है विधवा पुनर्विवाह।
तो विधवा पुनर्विवाह, आप जानते हैं कि विधवा का विवाह हमारे समाज में शुभ नहीं माना जाता है या लोग खुद एग्री नहीं करते हैं। भले ही ये पुनर्विवाह का एक, एक अच्छा कार्य हमारे ईश्वर चंद्र विद्यासागर जी जो उस समय के समाज सुधारक थे उन्होंने किया, लेकिन आज भी आप देखिएगा कि विधवाओं का विवाह मतलब बहुत मुश्किल से हो पाता है। एक लड़का अगर उसकी स्त्री का देहांत हो जाए या छोड़ के चली जाए तो वो एक बार के लिए विवाह कर लेता है, बट स्त्रियों का विवाह होना इतना संभव नहीं हो पाता आज के समाज में भी। ठीक है, अगर आप थोड़ा सा एजुकेटेड कल्चर में जाएँगे तो वहाँ पर तो कोई दिक्कत नहीं, वहाँ पर तो इन चीजों को ज्यादा मैटर नहीं किया जाता। तो विधवा पुनर्विवाह के क्षेत्र में ईश्वर चंद्र विद्यासागर ने बहुत अच्छा कार्य किया और अपनी इस मुहिम को आगे बढ़ाते हुए इन्होंने 1000 हस्ताक्षर से युक्त पत्र उस समय के जो तात्कालिक गवर्नर थे भारत के डलहौजी, डलहौजी का आप नाम पहले सुन चुके हैं क्योंकि डलहौजी ने एक हड़प नीति अपनाई थी भारत में, जिसके कारण ही अठारह सौ सत्तावन का रिवॉल्ट हुआ, ऐसा माना जाता है। ठीक है ना। तो आपको मैंने पहले पढ़ाया भी है डलहौजी की हड़प नीति और वेलेजली की सहायक जो नीति है उसको आपने याद रखना है, भूलना नहीं है। तो डलहौजी को इन्होंने एक पत्र भेजा जिसमें हजार हजार लोगों के हस्ताक्षर थे कि विधवा का विवाह होना चाहिए, इसके लिए कानून बनाओ। तो कानून के रूप देने के लिए अनुरोध किया तो ईश्वर चंद्र विद्यासागर के प्रयासों के फलस्वरूप ब्रिटिश सरकार में डलहौजी को इन्होंने पत्र भेजा था, बट डलहौजी तो नहीं बना पाए कानून, लेकिन लॉर्ड कैनिंग ने 1856 में एक कानून बनाया जिसे हिंदू विधवा पुनर्विवाह अधिनियम कहा जाता है। ठीक है, तो 1856 का हिंदू विधवा पुनर्विवाह अधिनियम ये भी आप लोग याद रखेंगे। देखिए जो जो अधिनियम बने हैं उनको आपने उसकी तारीख के साथ और किसने उस अधिनियम में अंतिम हस्ताक्षर किए या किस अंग्रेज गवर्नर ने वो अधिनियम पारित किया, ये आपको याद करना है, जिसमें विधवा पुनर्विवाह को कराने की मान्यता दी गई। ठीक है, तो इस प्रकार से मेन जो रोल था इसमें विधवा पुनर्विवाह की क्रांति में या फिर मुहिम में ईश्वर चंद्र विद्यासागर का था और इन्होंने डलहौजी को पत्र भेजा, लेकिन कानून बनाने का श्रेय जाता है लॉर्ड कैनिंग को। लॉर्ड कैनिंग वही व्यक्ति हैं जो भारत के अंतिम गवर्नर और अंतिम गवर्नर जनरल और प्रथम ब्रिटिश वॉयसरॉय के रूप में जाने जाते हैं। इन्हीं के समय भारतीय प्रथम स्वतंत्रता संग्राम की शुरुआत हुई थी और इन्हीं के समय में ब्रिटिश क्राउन ने भारत का जो शासन है वो अपने हाथों में ले लिया था। ठीक है ना, तो याद रखना है आपको, ये कुछ इंपॉर्टेंट चीजें हैं।
तो इसी क्रम में 1899 में पूना में विधवा आश्रम की स्थापना की गई, राइट। तो ये आपने याद करना है। तो विधवा पुनर्विवाह तक क्लियर है आप लोगों को? बता दीजिए एक बार। बाल विवाह, सती प्रथा, दास प्रथा, विधवा पुनर्विवाह, ये चार हमारे टॉपिक हो चुके हैं। इनमें अगर कोई प्रश्न है तो पूछ लीजिए। दो मिनट का समय आप लोग। देखिए, स्त्री शिक्षा की अगर हम बात करें तो भारत में स्त्रियों की शिक्षा प्राचीन काल में तो नहीं कह सकते हैं कि बुरी स्थिति में थी, क्योंकि आपको कई सारे प्रमाण मिलते हैं विदुषियों के। विदुषी मतलब कि जो बहुत ज्ञानी स्त्री होती है उसको विदुषी कहते हैं। हम अगर रामायण से उठाते हैं तो सीता विदुषी थी, ठीक है। हम अगर महाभारत से उठाते हैं प्रमाण तो वहाँ पर भी जो द्रौपदी है वो भी विदुषी थी। और भी कई सारे ऐसे प्रमाण मिलते हैं जहाँ पर हम पाते हैं कि जो स्त्रियों की शिक्षा मिला करती थी, लेकिन क्योंकि स्त्रियों के लिए उस समय जो कार्य था वो केवल गृहस्थ कार्यों पर लिप्त रहना और घर के कामों को देखना ही था, तो इसलिए ज्यादा शिक्षा इनको नहीं दी जाती थी। धीरे-धीरे आने वाले समय में ये एक प्रकार से कहें कि नियम ही बन गया कि स्त्रियों का काम सिर्फ चूल्हा चौका करना है, तो उनको शिक्षा की आवश्यकता नहीं है। और फिर धीरे-धीरे मुस्लिम काल में भी स्त्रियों की शिक्षा और बुरी स्थिति में चली गई, राइट। तो मैंने फिर बताया आपको कि भारत के जो समाज सुधार हैं उनमें जो प्रमुख समाज सुधार है उनको हम आज पढ़ रहे हैं अभी। तो स्त्री शिक्षा भी एक प्रकार से, क्योंकि स्त्रियों का उतना ही योगदान होता है समाज के निर्माण में जितना पुरुषों का होता है, या ये कहें कि स्त्रियों का जो योगदान है वो पुरुषों से अधिक होता है, तो कोई दो राय नहीं है। तो जिसका योगदान अधिक है उसको शिक्षा लेने का पूर्ण अधिकार है। इसे देखते हुए भारतीय समाज में स्त्रियों की जो दयनीय स्थिति है, ठीक है, उसे देखते हुए सर्वप्रथम तो ईसाई मिशनरियों ने ही 1819 में कलकत्ता में तरुण श्री तरुण स्त्री सभा की स्थापना की। तो तरुण स्त्री सभा का नाम आप याद कर सकते हैं चाहें तो, वैसे बहुत महत्वपूर्ण ये नहीं है। तो ईसाई मिशनरियों ने सर्वप्रथम इसकी शुरुआत की। अठारह सौ उनचास में, 1849 में जेडी बेथुन, जो कि तात्कालिक शिक्षा परिषद के अध्यक्ष थे, क्योंकि अंग्रेजों के शासन के बाद से ही भारत में शिक्षा के कई सुधार किए जा रहे थे, जिसमें लॉर्ड मैकॉले और मुख्य रूप से वुड, चार्ल्स वुड, जिन्होंने वुड डिस्पैच दिया था, का नाम प्रमुख है। तो शिक्षा परिषद का गठन होने के पश्चात जो जेडी बेथुन शिक्षा परिषद के अध्यक्ष थे, उन्होंने कलकत्ता में एक बालिका विद्यालय की स्थापना की और इस बालिका विद्यालय के माध्यम से सन अठारह सौ उनचास के बाद से स्त्रियों की शिक्षा का जो एक स्वरूप था वो बिल्कुल चेंज हो गया।
क्योंकि जब मिशनरियों ने 1819 में कलकत्ता में तरुण स्त्री सभा की स्थापना की थी तो उस समय भारतीय स्त्रियाँ खुद भी वहाँ नहीं जाना चाह रही थी और जो भारतीय समाज के जो लोग थे वो भी नहीं भेजना चाह रहे थे, क्योंकि उनका ये मानना था कि ईसाई मिशनरी इनको अपने शिक्षा देकर के ईसाई धर्म अपनाने के लिए मजबूर करेंगे, जैसा कि ईसाई मिशनरी करते आ रहे थे। लेकिन जब एक विद्यालय की स्थापना की गई तो वहाँ पर स्त्रियाँ जाने लगी, बालिकाएँ जाने लगी और शिक्षा प्राप्त करने लगी। तो स्त्री शिक्षा के लिए भी ईश्वरचंद्र विद्यासागर का नाम पुनः आता है। इससे पहले विधवा पुनर्विवाह के लिए इन्होंने प्रयास किए और अब ये स्त्री शिक्षा के लिए प्रयासरत हैं। तो इन्होंने लगभग 35 बालिका विद्यालयों की स्थापना की और अठारह सौ चौवन ईस्वी में चार्ल्स वुड के जो शिक्षा आयोग था उसके माध्यम से स्त्री शिक्षा पर विशेष बल दिया गया। जब भी हम बीएड में पढ़ाते हैं या पढ़ते हैं तो चार्ल्स वुड की विशेषताओं में दो विशेषताएँ बहुत ज्यादा आती हैं। एक तो इन्होंने जो अनुदान आयोग होता है उसका गठन किया था और दूसरा बहुत ही महत्वपूर्ण कार्य किया था इन्होंने कि स्त्रियों को शिक्षा देने के लिए क्या-क्या हम योजनाएँ बना सकते हैं, इस पर भी इन्होंने चर्चा की और स्त्री शिक्षा पर विशेष बल इन्होंने दिया। फिर से प्रोफेसर डी के कर्वे, जो कि विधवा पुनर्विवाह के लिए अठारह सौ निन्यानवे में पूना में एक आश्रम खोल दिए थे, उन्होंने भी स्त्री शिक्षा को बढ़ावा दिया। तो इस प्रकार से आप ईश्वर चंद्र विद्यासागर और प्रोफेसर डी के कर्वे, इन दोनों का नाम याद कर सकते हैं विधवा पुनर्विवाह के लिए और साथ ही साथ स्त्री शिक्षा के लिए, क्योंकि दोनों ही स्त्रियों के पुनरुद्धार से संबंधित हैं, स्त्रियों की सुरक्षा, उनके संरक्षण से संबंधित हैं, ठीक है ना। तो स्त्री शिक्षा के लिए भी ईश्वर चंद्र विद्यासागर और D K Karve, professor D K Karve का नाम आपने याद रखना है। सोलह, उन्नीस सौ सोलह में पुणे में प्रथम भारतीय महिला विश्वविद्यालय की स्थापना की गई, जिसकी स्थापना करने का श्रेय जाता है डी के कर्वे को। दो दो केशव कर्वे इनका पूरा नाम है। देखो 1899 में इन्होंने ही विधवा आश्रम पुणे में खोला था और उसके बाद इन्होंने ही पुणे में ही 1916 ईस्वी में भारतीय महिला विश्वविद्यालय की स्थापना की। तो प्रथम भारतीय विश्वविद्यालय या महिला विश्वविद्यालय की स्थापना करने का श्रेय किसे आता है? तो प्रोफेसर डी के कर्वे को। 1916 में पुणे में इन्होंने प्रथम भारतीय महिला विश्वविद्यालय की स्थापना की। इसी तरीके से बार-बार पढ़ करके हमें चीजें याद करनी होती हैं, कोई नया तरीका याद करने का नहीं होता है। जितना आप एसोसिएट कर सके प्रीवियस नॉलेज से अपनी न्यू नॉलेज को, उतना ज्यादा आपको याद होता है। और अगर कोई ऐसी नॉलेज आपके सामने आ रही है जिससे संबंधित पूर्व ज्ञान आपको है ही नहीं, तो उस ज्ञान को आपने बार-बार से पढ़ना होता है, ठीक है। सोलह, उन्नीस सौ छब्बीस में महिलाओं के उत्थान के लिए अखिल भारतीय महिला संघ की स्थापना हुई।
और राष्ट्रीय शिक्षा नीति 1986 स्वतंत्रता के पश्चात की बात है, लड़कियों की शिक्षा के लिए विशेष नीति बनाई गई, जिसमें कि मिशन ब्लैक बोर्ड का नाम विशेषकर लिया जाता है, जिसमें यह बात कही गई कि किसी भी प्राथमिक विद्यालय में एक महिला अध्यापिका होना अनिवार्य है। और यदि विद्यालय गाँव से दूर हैं तो बालिकाओं के लिए वहाँ पर बालिका आश्रम, जिसको हम हॉस्टल कहते हैं, कि को सुनिश्चित किया जाए। तो लड़कियों की शिक्षा के लिए जितना संभव प्रयास हो सकता था उतना 1986 की नीति में सुनिश्चित किया गया। तो स्त्री शिक्षा के लिए फिर से आप लोग देख लीजिएगा, सबसे पहले तो ईसाई मिशनरियों ने 1819 में तरुण स्त्री सभा की स्थापना की। इसके पश्चात अठारह सौ उनचास में जेडी बेथुन, जो कि तत्कालिक शिक्षा परिषद के अध्यक्ष थे, उन्होंने कलकत्ता में एक बालिका विद्यालय की स्थापना की। और इसके बाद विधवा पुनर्विवाह से संबंधित ईश्वर चंद्र विद्यासागर ने स्वयं पंद्रह सॉरी पैंतीस बालिका विद्यालय स्थापित किए। और चार्ल्स वुड के डिस्पैच में स्त्री शिक्षा पर विशेष बल दिया गया। डी के कर्वे, जिन्होंने विधवा पुनर्विवाह के लिए और विधवाओं के पुनरुत्थान के लिए 1899 में विधवा आश्रम की स्थापना की थी, इन्होंने पुनः स्त्रियों के उत्थान के लिए 1916 ईस्वी में पुणे में प्रथम भारतीय महिला विश्वविद्यालय की स्थापना की। ठीक है, और इसी क्रम को आगे बढ़ाते हुए 1926 ईस्वी में महिलाओं के उत्थान के लिए एक अखिल भारतीय महिला संघ की स्थापना की गई और अठारह सौ, सॉरी, उन्नीस सौ छियासी की राष्ट्रीय शिक्षा नीति में स्त्रियों की शिक्षा पर विशेष नीतियाँ बनाई गई। अंतिम पर आते हैं हम, अगर कोई जाना चाह रहा है तो दो मिनट रुक जाइएगा, बस समाप्त होने वाला है। बाल हत्या की प्रथा, यह प्रथा राजपूतों व बंगाल में अधिक प्रचलित थी क्योंकि इनमें बालिका शिशुओं को निर्दयता से मार दिया जाता था, ताकि, क्योंकि आप लोग जानते हैं कि प्लेन्स में आज भी दहेज प्रथा का बहुत ज़्यादा प्रचलन है और जिनके घर में बालिकाएँ होंगी तो उनके ऊपर एक अलग ही बोझ जैसा उनको लगता था पहले से। और दूसरी बात ये भी थी कि लड़कियों को ये ज़्यादा महत्व नहीं देते थे क्योंकि इनका मानना था कि जो परिवार है, जो वंश है, वो लड़कों से चलता है, तो लड़कियों का कोई ज़्यादा महत्व है नहीं समाज में, तो इसलिए ये बाल हत्या कर दिया करते थे। बाल भ्रूण हत्या इसको हम कहते हैं कि ये जान करके कि लड़की होने वाली है तो उसकी भ्रूण में ही हत्या कर दी जाती थी तकनीकी आने के बाद, और उससे पहले लड़की का जन्म होने के पश्चात उसकी हत्या कर दी जाती थी। तो एक बहुत बड़ी कुप्रथा थी। आज तो शुक्र है कि हमारे समाज में कुप्रथा नहीं है और लड़कियों को सम्मान दिया जाता है, लेकिन कुछ समाज आज भी लड़कियों को, लड़कियों के जन्म को ज्यादा अच्छा नहीं मानते हैं, ठीक है ना। तो यह प्रथा राजपूतों व बंगाल में अधिक प्रचलित थी इनमें बालिका शिशुओं को निर्दयता से मार दिया जाता था, जिसके इसका कारण विदेशी आक्रमण और दहेज प्रथा की समस्या थी। विदेशी आक्रमण में जब मुस्लिम आक्रांता आते थे तो यहाँ भारत में आक्रमण करके भारत में जो धन होता था उसको लूटते थे और यहाँ की स्त्रियों को अपने साथ ले जाते थे, दास बना करके उनके साथ बलात्कार करते थे। मतलब बहुत यातनाएँ जो स्त्रियों को मिलती हैं वो दी जाती थी। अभी आपने रिसेंटली देखा होगा जब आईएसआईएस ने इराक और सीरिया को अपने कब्जे में ले लिया था, तो वहाँ पर भी कई सारी स्त्रियों को उन्होंने बंदी बनाया था, उनके साथ जितनी यातनाएँ संभव हो सकती थी वो सारी करा करते थे। तो ये भी एक प्रमुख कारण था कि अपनी बच्चियों को बचाने के लिए उनकी हत्या स्वयं ही कर दिया करते थे। इसी कारण से जौहर और सती प्रथा चलाई गई थी, ठीक है ना। तो सत्रह सौ पचानबे ईस्वी में बंगाल अधिनियम और 1804 ईस्वी में नियम तीन के अंतर्गत इस कुप्रथा को रोकने का व्यापक प्रयास किया गया, ठीक है। तो इस प्रकार से छह आपने आज समाज सुधार पढ़े हैं। तो जो भी आपको अगर समझ में नहीं आया होगा तो पूछ लीजिए। आज की क्लास को हम यहीं पर ओवर कर रहे हैं, ओके।